प्यारे दियारत्यों आज के विडियो लेक्चेर में हम लोग Chemical Classification of Matter का इजिकल अधिन करेंगे जिसमें सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि प्योर सबस्तान्स क्या है पिछले video lecture में हम बताए थे कि matter का chemical classification जब करते हैं तो दुनिया का कोई भी matter होता हो उसको हम दो बर्गों में बाढ़ते हैं पहले वाले को हम लोग कहते हैं प्योर सब्स्टांस या इसी को आप सब्स्टांस बोर सकते हैं जिसको सुद्ध पदात काते हैं और दूसरा को कहते हैं इन प्योर सब्स्टांस या उसी को हम लोग मिक्चर के नाम से जानते हैं प्यव स्टंस पर्कार के हो जाते है intermittent, compounds, एलिमेंट भी ताब्पार के हो जाते है math, non-metal, metal wires और compound को भी हम लोग बरभों में हाट सकते हैं, और organic compound N-Iorganic compound, तो चलिए हम इसका अध्यन करें, सबसे पहले हाओ अपने कापी में heading दे दिजीगा, pure substance क्या है जिसको हिंदी में हम लोग बेटा सुध्ध पदार्थ के नाम से करते हैं क्या करते हैं सुध्ध पदार्थ अब देखिए दोनों में अंतर क्या है पदार्थ और द्रब्य में देखे सुध्शड पदार्थ होने के लिए तीन शर्ट है पहला बात कि द्रब्पे काव हरु यही द्रब्ब ही है अस्थान गेरेगा इसमें द्रब्मान होगा ठीक है तो किवल एक ही परकार के पर्माड़ू से बना हो, जैसे लोहा है तो लोहा का एटम से बना है, सोना है तो सोना का ही परमारू से मिलके बना है, सोडियम है तो सोडियम के परमारू से भी बना है, चादी है तो चादी के ही परमारू से बने है, तो दुनिया में जितने भी एलिमेंट होते हैं, वह एक ही परकार के परम ऐसे जोग से मिलकों का पानी लाएं में उसमें हईडरोजन और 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 अकसिजन नुपात बिल्कुल यह कोई योगीक है दुनिया में उसका कोई केमिकल फ़र्मूला है तो उनका आनुपात भी निश्चित होना चाहिए और तिसरी सर्थ है कि इनके ओयों को यह जिन चीज से मिलके बना है उनके ओयों को सधारण धोतीक विजियों दोरा प्रिथक नहीं किया जा सके जैसे जल जो बना है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के परमाडू से मिलके बना है तो ऐसा कोई भी फिजिकल मेथड नहीं है कि हम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग कर दें डूम्न में रही जिए है पानी को करतें कपड़ा से च्छानों कके फृट press गिले को अलग नहीं नहीं होता तो इसकी थीर से थीर सर्थ है कि रभकायों हरुप जो यो गलत करकलों से बने होते हैं कमा जो तत्तों के निश्चित अनुपात के संजोग से बने होते हैं तथा जिनके ओयों को सधारण भौतिक विजियों दोरा प्रिथक नहीं किया जा सके उसे सुध बलार कहा जाता है एक्जामपल के तौर पे हम इहां दे सकते हैं दुनिया में जितने भी तक दिखाई देते हैं पूर तकों की संज्चिप निश्चा भी 108 हो गया है वह सब प्योस सब्सक्रांश के एक्जामपल होता है इसको फेरम करते हैं इसका लाइटीनिम फेरम होता है इसलिए संगेट एफी यूज करते हैं सोडियम हो सकता है वेटा सोडियम का संकेत आप जानते हैं इसका लाइटी नियम होता है इसलिए संकेत आप जानते हैं इसका लाइटी नियम होता है जो आप जानते हैं इसी परकार हम गोल्ड ले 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 गोल्ड जिसको सोना तक इसका संकेत एउ होता है कारवन हम ले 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 इसका संकेट C होता है ETC तो जितना भी दुनिया में तब तो होने इसके एक्जामपल होने क्योंकि यह एक ही परकार के परमादों से मिलके बना होता है Made by same kind of atoms Same kind of atoms चुकि यह एक ही परकार के परमादों से मिलके बने होते हैं इस और एक्जामपल होने All Compounds दुनिया में जितने भी योगी होते हैं वहां हमारे pure substance के एक्जामपल होते हैं जैसे हम एक्जामपल के तोर पे जल देलू जिसको हम एक्गवात आते हैं एक्गवाता मतलब पानी, water, H2O देखिए ऐसे इसका सदहारन अनुपात आपक लिखिएगा ratio हाइड्रोजन कितना है, दो अनुपात एक है, ठीक है, हाइड्रोजन दो है तो मैंने दो लिख दिया, oxygen का अनुपात, दो अनुपात एक है यदि इसके द्रब्यमान का हम अनुपात निकाले है, तो हाइड्रोजन का परमारूद द्रब्यमान अबरनुम से सिख्याए हम भी पढ़ाएंगे एक दस्मलोज 008 होता है, तो एक मान लेते हैं, तो दो हाइड्रोजन है, तो उसका अनुपात दो हो जागा और और ऑक्सीजन का परमारूद द्रब्यमान सबको पता है कितना होता है, तो दो अनुपात 16 दिखें इनके द्रब्यमान का अनुपात क्या रहा है, दो अनुपात 16, हम इसको और छोटा कर दे हैं, दो एकम दो, दो अठ्ये 16, अर थाथ 1 अनुपात आथ, कोई पूछे की जल में हाइड्रोजन और और ओकसीजन के परमालू द्रभ दमानों का अंपात किया है एक अंपाताथ और इनके सधाल अंपात कोई उचे तो दो अंबात है अनुपाद दू दस्मरों एक दू अनुपाद की एक होगा इसमें कोई बद्लाव में होने वाला है और थात यह तक्तों के निशित अनुपाद से मिलके बने होते हैं इसी परकार में करबन से लिए कान ऐसा अनंपाद कुछे तरहले करने एक अनुपाद गो आप लिए सकते घ्रभी मानों का उपार कुछेतर कारवन का पर्मद्रह दरभी मान बारे होता है् ऑक्सिजन का सूल एह सूल इप्तिस हैं बात देने हम चार से 4,3,2,4,3 वर्ट हे 32 इसका अनुपात होगा तीन अनुपात है चाहे तारबन नायक्साइल किसी भी बिजी से क्यों आप बनाया गाए उसमें तारबन और ओक्सीजन का अनुपात तीन अनुपात होगा और सरल अनुपात कोई पूछे तो एक अनुपात होगा यह बात समझ चुके हैं और था कि तक्तों के निश्चित अनुपाद के संजोग से बने होते हैं और तीसरा बात है कि इनके ऑवयों को जो हाइड्रोजन ऑक्सिजन जो से मिल के जो बने हैं इनको हम चाहें को कोई सधारन होती विजियों दौरा अलग रहें कर सकते हैं क के प्रोसेस है कि हाई्डोजन और ऑक्सिएन को अलग कर दें लेकिन किसी भी भावतिक विजियों के द्वारा इनके आओ यहों को अलग नहीं किया जा सकता है तो कह सकते हैं कि दुनिया में जितने कंपाउंस होने वस्ताब सब इसके एग्जांपल होने जितने एलिमेंट् सब्सक्राइब तो जब मैं कहूं कि लाओ एक पडार्थ लेके आओ विद्यान का तीचर है एक तेमस्पी का सिप्षत है कि पडार्थ लेके आओ तो समझना है वह या तो एलिमेंट पूर रहा है या वही तो किसी कंपाउट को मांग रहा है ठीक है बोल चाल मैं पडार्थ कर तो समझने को किसी बस्तू का दिमान हो रहा है लेकिन एक टेमस्ट्री का सिप्छत है कि प्यूर सब्सकांस लाओ तो आप या तो ऐलिमेंट उसको दीजिएगा या तंपांस दीजिएगा तो एक बात से असपस्ट है कि दुनिया के सभी मैंतर प्यूर सब्सकांस नहीं हो सकते हैं जैसे मैं कहूं कि या थरमस या एक मैंतर है चूंकि अस्थान घेरता है ठीक है अस्थान घेर रहा है और इसमें तरद्विमान है प्रंतु या प्यूर सब्सकांस नहीं है कह सकते हैं क्योंकि ना तो या इलिमेंट से नहीं यह कमपांस है कब मैं कहुँ कि एक बोरा यह हूं या मैटर वहाइप्ध छाफ्टे कि नहीं तो इताता होगा में तत्तों के完शित देशियों से बना होगा मैं तहत्तों jáगई ज्जिसकों मिठा तहते हैं मिठा एक मिष्म है ? वह एक मैंतर है pure substance नहीं है मैं एक हम मिट्टी, एक मैंतर है, pure substance नहीं है तो एक वाल टीया लिसी गवरा नोट से लिखिए आधा कि सभी सभी pure substance सभी pure substance matter होते हैं matter होते हैं कोई पूछे क्योंकि आस्थान गेरेंगे इसमें तरब पेमान होगा परांदू सभी matter सभी matter pure substance नहीं होते इसको लिख लिएकर पूरा लिख लिए प्योर सभ्स्कांज नहीं होते अब आपके दिमान में आठा होगा सभी परिभासवा नहीं लिखाए क्यों चुक्कि बेटा ट्रेडिक्शन बदल गए है परिभासा वे जां में नहीं पूछा जाता है प्योर सबस्ट्रांस इसे करते हैं, फिर भी आपको लगता है कि मैं परिभासा लीखूं, तो मैं बोल रहा हूं, लीखेगा, मैं भी सेट करते होगा, लिखिए, द्रब्य का वहरूप, जो एक ही परकार के परमाड़ों से बने होते हैं, द्रब्यका वह रूप जो यही परकार के परमाड़ों से बने होते हैं कामा दिजेगे जो तत्तों के निश्चित आनुपात के संजोग से बने होते हैं तथा जिनके ओयों को जिससे मिलके बनाया एक्साम्पल बना दीजिएगा All Elements गर दीजिएगा All Elements और अधाम्पल को जाए ने बात समझ चुके नहीं तो अभी हम लोग देखे थे की प्यूर सबस्टांस की एक्साम्पल या तो एलिमेंट्स हो सकते हैं या या थे झिरूप को नदाए है सुध करने तो अध्य को टे होता है यरीमेंट और्य अभर प्रशना की बीपारे में होता सब्सक्राइब के बारे में पढ़किया है फिर भी मैं बता देता हूं कि तत्तों क्या है ताकि पिछली चीज पुन्रागिर्टी हो जाए तो कापी में आप अपना हेडिंग दे दीजिएगा एलिमेंट हिंदी में इसी को हम लोग तत्तों कहते हैं याद रखेंगा देखिए तत्तों के कंसेप्ट को स्वर पर्थम एक साइंटिस थे रॉबेट बॉयल रॉबेट रॉबेट बॉयल नाम के साइंटिस जो थे तत्तों के कंसेप्ट को दिया अब देखिए तत्तों कहलान कि सुध्ध पदार्थ का वहरूप होता है या सुध्ध पदार्थी है सुध्ध पदार्थ का वहरूप जो एक ही परकार के एतम से निलके बना हो पहला सब्थ हो गया तथा जिन है और सरल पदार्थों में भी घटित नहीं किया जा सके इसे किसी भी chemical method के दोवारा, physical method के दोवारा और simple substance में तोड़ा नहीं जा सकता हो उस चीज को हम लोग element कहेंगे ठीक है, कोई की का आधा परिभासा लिए देता है कि सुध्धर पदार्थ का वहरूप जो ये कही परकार के परमारूँ से बने होते हैं तथा जिन्हें और सरल्पदार्थों में बिघटित नहीं किया जा सकता है, उसे तद तो कहा जाता है आप लिखनी सा लिख लिजिएगा, यहां उन्हमें एक बार बोल देता हूँ कोई पूछे element क्या है, बोलना कि तद तो के बारे में कोई पूछे तो कहलेगा जिन्हें और सरल्पदार्थों में बिघटित नहीं किया जा सकता है, उसे तद तो कहा जाता है, याद रखेगा दो बात निश्चित रूप से आना चाहिए, डिफिनीशन में अब आपके दिमाज में आता होगा, कि कुछ तत्तों के एक्जामपल आप दे दीजिए, तो आप जानते हैं कि अभी पुल ग्यान तत्तों के संख्य 118 है, तो कुछ तत्तों का एक्जामपल आप दे सकते हैं, जैसे कारवन है, सलफर है, हाइडरोजन है, इरिडियम है, सोन है, जिसको गुल्ड औरम करते हैं, एक फी है, लोहा, जिसको फेरम करते हैं, सीरू है, एजी है, एक चीज याद रखिए, आप एक चीज याद रखिए, कोई पुछे कि भईया, इतना पेसिक बात आपका सका है, तुम्हारे स्वार्गी पढ़ा रहे है, नोवा में पढ़ है, बोलना कि तरह नहीं बताईए, तो लोहा का नाम, लोहा का संकेत एक ही क्यों पढ़ा, फोंस जागा, लोहा का लाइती निम्त्या पहद रहा है, जबकि इसका लाइती निम्ध फेरम होता है, छोटी-छोटी चीजों को दिमार में बैठाते चलना है, जानते हैं, तो प्रक्या है, इस शक्तर में पूरा री टैक्टूलेट हो जादा पुम्राविर्थी है, आगे हम पर हैं, नोट में तमाम बातों को आप लिखते चलिएगा, कोई पूछ लेट की बताईए, अभी कुल ज्यांत तत्तों की संख्या इतना है, यार रखेर आभी, कुल ज्यांत बानबे तत्तों प्राक्यृत द्वारा मिर्मित हैं, भालवान जी उनको दिये हैं, अयस्क के रूप में, खनीज के रूप में, या ऐसे ही, नटी, समुंदर, तलाग, पृत्वी, भूपर, पट्टी के नीचे इसको इंसान निकाल लिया है, बानबे तत्तों प्राक्यृत है? तो बानबे में बनाया गया है, अनबो में बनाया है, अब प्रस्नाफ के बनाया गया है, तो कौन ऐसा तक जब परत् Corn nggak, बनाया है, पूछता हैं कि हमें पन एलेम्न के सही पढ़ह लिया, उसे जाएगा, अईसात तक तरह अनाम टैक्वनीसियम प्रोटान की संख्या 43 है इलेक्टान की संख्या 43 है पर्थम मानो निर्मित तत्व है प्रोटान की संख्या 43 है इसको भी आप में लिखते चलिए है इसको नाम सब लोग सुने है हाइड्रोजन इसका संकेट होता है यह एटम के फॉर्म है एच्टू लिखाएगा वह हाइड्रोजन गय से वकणरू के फॉर्म में है तो आगे सब चीज की चर्चा हम लोग करेंगे एटम क्या है अंतर क्या है दोनों में दोनों में रियक्टिव कौन है एच और ह्च टू में अंतर क्या है घवडाने की बात नहीं हर चीज को सीखेंगे प्रंतु आगे हम लोग बढ़ते चलेंगे जीरे धीरे वहां सीठेंगे धवड़ाने की जूरत में यह हाइड्रोजन पर्थम हाइड्रोजन सबसे हलका सबसे हलका तत्त है तथा यूनिवर्स में यूनिवर्स इसको परमान कहते हैं पर अथे में शर्वाधिक मातरा पाया जाता है और आपको हम पता है और हाइड्रोजन गैस तेलोरिफिक भैळू उस में अमान सबसे अजिक होता आपको हम बताएं होगे जब आपको पढ़ाएं होंए गैस वहां केलियर है और दूसरी चीज़ याद रखेगा इरिदियम एक तक्त्व है यह धातु है दरसले इरिदियम इसका संकेत बेटा होता है आयार सतहत्ता का घनत को का देन सीटी लिखना देन सीटी सरवाधिक होता है सरवाधिक होता है सरवाधिक होता है अर्था सबसे भारी होता है सबसे भारी होता है किηमें थोड़ा देखते रहेगा मंदा हिंदि हमारा मजबूत है अब समझ चुके हमने मजबूत होने का मतलब मतलब जाए सरवाग depend होता है अरथस सबसे भारी होता है कुछ किताबों में पूराने किताबों में ऑस्कि नियम लिखा और चुकि परियोग से पता बूआ है कि इस प्रिफवी यह त profund मात्रा में कहती है इसको कि बर मात्ति फूरी बर्माण की बाता यइन सबसे इंड retailers मात्रा में ग्रहनAME एकजितारों में सूर्ज में असमान जमीन जबहें यह पाइए फार प्रिजिव की बात कर दो कहते हैं हुआ परपrånती इसको में मुलग कहते हैं अbowa ब्रस्त के मुदाइब कर दो पर ना डिक मात्रा करा चलागे मात्रा में की ऑक्सीजन भी से हैंक चाहिगा जाता है गी ऑक्सीजन में पाए जाने वाला कौन तप्धा और वाई मंदल में और यह पाया जाता है उसको पता रहें कौन से तक होते हैं जो पाय जाते हो उसको याद रखे और शीजन सबसे अभी पाया जाता है लगव 46.6 पर 380 वजन के हिसाब से इसके बाद पाया जाता है silicon 27.7% इसके बाद उससे कम पाया जाता है उससे अलग मात्रा में पाया जाता है एक धातु ले जिसका नाम है sensational 8.3% इससे कम लोहा पाया जाता है 4.7% उसके बाद calcium पाया जाता है एपरोक्सजिया 3.6% लिए प्रस्म पूछे जाते हैं इसको नोट में बना लिए आपको याद है कोई कुछ दे कि भूर पर पती पर सरमाधिक मात्रा में पाए जाने वालगत तक्तों है तो आक्सीजन सरमाधिक मात्रा में पाए जाने वालगत अधातु भी पूछे तो आक्सीजन होगा चुकि आक्सीजन एक धातु है उसके बाद कोई कुछे दूसरा तक तो कौन होता है तो सिलिकॉन या उपधातु है सिलिकॉन तो कह दे कि भूपर पती पर सरमाधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु का नाम बता ऐट है तो इसका नाम है लौहा फेरं चार कॉएंग साथ परतीसत होता है तो कम से-कम यह चार आपको याद् sign होना चाहिए इसका बाद century एंःलमूनियगा यह तो बाति रखने की कम से आपको आश्यक्ता नहीं है एक चीज और । सबस्सक्राइट करते हैं। तो इसका कारण है कि एलवूनियम की पराप्ती जटे हैं वी प्रक्तीर होता की करते हैं। लोह के निकालने की जो पर्तिरीय होती है, वह सस्ता होता है, इसलिए एल्मुनियम भूह परपरति पर अधिक मात्रा में पाए जाने के बाव मुज़ूद धी एल्मुनियम सस्ता है, एल्मुनियम महना है और लोहा सस्ता है, बाद याद रखेगा, एक चीज और जनकारी के लिए पता दे, पूरी यूमन बड़ी जो दिखाई दे रहे हैं, इसमें सबसे अधिक मात्रा में कौन तत्तो पाये जाता है, तो ऑक्सीजन लगभग एक सथ परतिसाथ, और उसके बाद होता है, जो हमारी सरीव लगभग तेस परतिसाथ कारवन से बनी होती है, उसके बाद हाइब्रोजन हो दूसरा पुछे तो कारवनी कंपर्टीशन में पुछे जाते हैं, धातु में अलिमेंट पढ़े थे, लेकिन आप ऐसे नहीं पढ़े थे, एक और जी जनकारी के लिए याद रखिएगा, जिस तत्तो का परमारु संख्या बेटा सो से अधिक होता है, जैसे मेरा अलिमेंट आप सूपर हेवी अलिमेंट हैं, जिस तत्तो का परमारु संख्या, किसी भी संख्या बेटा को परमारु संख्या, जिस तत्तो का अधिक होता है, जैसे क्या अधिक होता है, उसे तो अभी ग्यात तत्तों की संख्या 108 है इन ग्यात तत्तों को भी हम लोग प्रोपटी के अखार पर गूर के अखार पर तीन बरगों में बाढ़ सकते हैं मेतल, ननमेतल और मेतल वायड्स जिसकी चर्चा हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में करेंगे जो आप मैट्रिक में पढ़िया है धातू, अधातू और उपधातू देखे, इस चीथ हम जो पढ़ा रहे हैं वो आप पढ़े हैं जरूर नौमा दस्वा में फिर से दुबारा ये रीकैट्टूलेट हो जा रहा है पुन्रा विर्तिव हो रहा है ताकि जो पच्चे नहीं जानते हो उनको सीखने में कहीं दिक्कत नहीं हो आगे की पढ़ाई याद रखेगा बेटा कि जिस घर की नियू जितनी ही मजबूत होती है उसकी इमारत उतनी ही भब होती है आप अपनी नियू को मजबूत करते चलें उपर इमारत मुझे बनाना है आगे जाहिए अगर तो अन्ने सिख्चर को को और डेवलप चीज पढ़ाना है तो हम लोग ऐसे पढ़ेंगे कि नमवा दसमाप में जो चीज चेप्टर हम पढ़ किया है वह पुना रिपीट भी हो जाए और अपनी हम सेलेबस को भी पढ़ लें हम लोग नेस्ट वीडियो लेक्चर में मेटल, नन मेटल, मेटलवाइड्स के साथ मिलेंगे धन्ने बार